सो हेलो गाइस, तो ये हमारी Weekly Current Affairs की क्लास है जुलाई महीने की, और कहां से कहां तक हम इसमें कवर कर रहे हैं, 15 जुलाई से लेके 21 जुलाई तक। जो हमारा जुलाई का थर्ड वीक छूट गया था वो इसमें कवर करेंगे, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो इस प्रश्न में पूछ रहे हैं कि विंबलडन ओपन में मेन सिंगल का टाइटल किसने जीत लिया है, तो आंसर होगा कार्लोस अल्काराज। अब कार्लोस अल्काराज से और क्या प्रश्न बन सकता है कि भैया ये किस देश के टेनिस प्लेयर हैं, तो याद रखना ये स्पेन के टेनिस प्लेयर हैं। यहां पे हमने विंबलडन ओपन की बात करी है जो कि साल का तीसरा ग्रैंड स्लैम है, और इसमें मेन सिंगल की हमने बात करी है। अब प्रश्न आता है कि वुमेन सिंगल किसने जीता, तो वुमेन सिंगल भी देखो, ये देखो विंबलडन ओपन रहा, हमने कहा मेन सिंगल कार्लोस ने जीत लिया, और वुमेन सिंगल किसने जीत लिया है, बारबोरा क्रेजिकोवा ने जीत लिया है। ये चेक रिपब्लिक की है, याद रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं विश्व युवा कौशल दिवस, वर्ल्ड यूथ स्किल डे, ये कब मनाया गया, तो आंसर होगा 15 जुलाई को। 15 जुलाई को मनाते हैं वर्ल्ड यूथ स्किल डे। और थीम की अगर बात करेंगे, थीम क्या रही, youth skills for peace and development. और यूथ से दो दिवस आप और याद रख सकते हो, एक तो वर्ल्ड यूथ डे होता है जो हम 12 अगस्त को मनाते हैं, इस दिन हाथी दिवस भी होता है, और हम एक नेशनल यूथ डे भी मनाते हैं स्वामी विवेकानंद जी की जयंती को, यानी कि 12 जनवरी को, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पूछ रहे हैं अभी हंस वॉन हेंटिंग पुरस्कार के लिए किसे चुना गया, तो आंसर होगा के चोकलिंगम को। अब क्या है पुरस्कार, थोड़ा सा डिटेल में जानेंगे। विक्टिमोलॉजी के प्रसिद्ध भारतीय प्रोफेसर हैं ये के चोकलिंगम, और इनको वर्ल्ड सोसाइटी ऑफ विक्टिमोलॉजी के द्वारा ये हंस वॉन हेंटिंग पुरस्कार दिया गया है। हर 3 साल में दिया जाता है, एक बार उस व्यक्ति को दिया जाता है जिसने विक्टिमोलॉजी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। ये अभी क्या है, डॉक्टर के चोकलिंगम बंगलुरु में एक विश्वविद्यालय है, आरवी विश्वविद्यालय, विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी, वहां पे विक्टिमोलॉजी के प्रोफेसर है। विक्टिमोलॉजी हम बार बार कर रहे हैं, ये होता क्या है, इसका मतलब क्या है, तो याद रखना पीड़ित और अपराधी के बीच संबंधों के अध्ययन को विक्टिमोलॉजी कहा जाता है। सिंपल सा एक लाइन में याद रखेंगे कि अभी किसे हंस वॉन हेंटिंग पुरस्कार मिला है, के चोकलिंगम को मिला है। खत्म बात। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे अभी नेपाल के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं, तो आंसर होगा केपी शर्मा ओली बन गए हैं। अभी तक कौन थे, पुष्प कमल दहल प्रचंड हुआ करते थे, लेकिन संसद में विश्वास मत ये साबित नहीं कर पाए, पद से इन्हें इस्तीफा देना पड़ा और नए बन गए हैं केपी शर्मा ओली, तो इनका नाम याद रखेंगे। नेपाल की स्टैटिक की अगर हम बात करते हैं तो नेपाल की कैपिटल क्या होती है, काठमांडू होती है। और याद रखना इस काठमांडू में आपको किसका मुख्यालय हेडक्वार्टर मिलेगा, तो सार्क का हेडक्वार्टर मिलेगा। प्रेसिडेंट कौन है, रामचंद्र पौडेल यहाँ के प्रेसिडेंट हैं।
नेपाली रुपया यहाँ पे करेंसी चलती है। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे अभी किस राज्य सरकार ने IT सक्षम युवा योजना को मंजूरी दे दी है? तो ये योजना शुरू की है हरियाणा ने। अब क्या होता है इस योजना में, ये बात करते हैं। तो इस योजना को मिशन सिक्सटी थाउजेंड के अनुसार डिजाइन किया गया है। और मेन बात करते हैं कि इस योजना में है क्या। इस योजना में अगर हरियाणा के किसी युवा ने IT में अगर ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन अगर उसने कर रखी है तो फिर उसे नौकरी दी जाएगी। नौकरी में भी कहा गया कि हर महीने शुरुआत में पहले छः महीने तो शुरुआत में बीस हज़ार रुपये आपको मिलेंगे सैलरी के रूप में, फिर बाद में पच्चीस हज़ार रुपये कर दिए जाएंगे। लेकिन कुछ युवा ऐसे होंगे जिन्हें नौकरी नहीं मिल पाएगी, क्योंकि सभी को तो मिल नहीं पाएगी, तो उन्हें फिर राज्य सरकार दस हजार रुपये बेरोजगारी भत्ता देगी हर महीने। ये है योजना। क्या नाम है योजना का? IT सक्षम युवा योजना। किसने? याद रखना, हरियाणा ने शुरू किया है। हरियाणा की कैपिटल क्या होती है? चंडीगढ़ होती है और यहाँ के मुख्यमंत्री नायब सिंह है। पहले मुख्यमंत्री कौन थे इनसे पहले? मनोहर लाल खट्टर जी थे और अभी इनके एक कैबिनेट मंत्री बना दिया गया है। कौन सा मंत्रालय दिया गया है, ये प्रश्न आप लोग बताएंगे। हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे अभी पश्चिमी घाट से खोजी गई नई प्रजाति का नाम हेब्रोसेस्टम स्वामीनाथन, एम एस स्वामीनाथन के नाम पे रखा गया है। ये प्रजाति है किसकी, इसका संबंध किससे है? तो ये एक जंपिंग स्पाइडर है। तो अभी केरल के पश्चिमी घाट के सदाबहार जंगलों में जंपिंग मकड़ियों की एक नई प्रजाति खोजी गई है। तो एक का नाम, दो प्रजाति है, तो एक का नाम तो हेब्रोसेस्टम स्वामीनाथन रखा गया है एम एस स्वामीनाथन के नाम पे, और दूसरी प्रजाति का नाम हेब्रोसेस्टम बेंजामिन रखा गया है। किसके नाम पे? श्रीलंका में जो जंपिंग स्पाइडर विशेषज्ञ है सुरेश पी बेंजामिन, उनके नाम पे। तो बस इतना सा याद रखना कि ये भी न्यूज में देखा, हेब्रोसेस्टम स्वामीनाथन, एम एस स्वामीनाथन के नाम से समझ में आ रहा है, इनके नाम पे रखा गया है। है क्या ये? ये एक जंपिंग स्पाइडर की नई प्रजाति है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं कि महिलाओं की ऊंची कूद में एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया किसने? यारोस्लावा महुचिक ने। इनका संबंध किस देश से है? तो ये यूक्रेन से है। क्या नाम है? यारोस्लावा महुचिक। और अभी इन्होंने महिलाओं की हाई जंप में, ऊंची कूद में एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है और 2.10 मीटर की ऊंची छलांग लगा करके इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया है। और कहां पे बनाया, कौन सी प्रतियोगिता में? तो डायमंड लीग पेरिस में इन्होंने ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। यूक्रेन की है, आप जानते हो, इसकी जो कैपिटल होती है वो कीव होती है, रिवेनिया यहाँ की करेंसी होती है और प्रेसिडेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की। तो ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं कि मर्सर की जीवन यापन लागत डेटा रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा हांगकांग। तो मर्सर के अनुसार हम बात कर रहे हैं, जीवन यापन लागत रिपोर्ट अभी इसने जारी की है और इसमें बताया गया कि श्रमिकों के लिए, किसके लिए हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, श्रमिकों के लिए दुनिया का सबसे महंगा शहर ये हांगकांग है।
और दूसरे नंबर पे सिंगापुर है। वहीं भारत में अगर बात करें सबसे महंगा शहर श्रमिकों के लिए तो फिर वो मुंबई है, इस लिस्ट में वो वन थर्टी सिक्स नंबर पर है। और अगर बात कर रहे हैं सबसे लास्ट में, या यूं कह दूं कि सबसे सस्ता शहर कौन सा है श्रमिकों के लिए, तो इस्लामाबाद को बताया गया है, जो कि अफगानिस्तान की कैपिटल है। ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं कि अभी किस मंत्रालय ने प्रोजेक्ट परी को लॉन्च किया है, तो आंसर होगा संस्कृति मंत्रालय ने, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने। परी की फुल फॉर्म देख लो, ये ध्यान रख लो, पब्लिक आर्ट ऑफ इंडिया। अब क्या था इस प्रोजेक्ट में, आपको पता है यूनेस्को के अभी विश्व धरोहर समिति की 46 नंबर की बैठक ये कहाँ पे हुई, पहली बार ये भारत ने इसको होस्ट किया। भारत में भी कहाँ पे हुई, ये अभी नई दिल्ली में हुई। तो नई दिल्ली में ये बैठक हो रही है और यहाँ तक जाने के लिए जिस जिस रास्ते का प्रयोग होगा उस उस रास्ते को सुंदर बनाने के लिए उसके आसपास की दीवारों पे पेंटिंग की जाएगी, मूर्तियां बनाई गई, तो उसके लिए ये प्रोजेक्ट परी शुरू किया गया था, ताकि जो विदेशी मेहमान यहाँ भारत में आएंगे उनको अच्छा अच्छा लगे, अच्छा अच्छा महसूस हो, गरीबी इन दीवारों के पीछे छुप जाएगी जैसा कि हमेशा होता है। तो प्रोजेक्ट परी याद रखेंगे संस्कृति मंत्रालय ने। अच्छा यूं बताओ, संस्कृति मंत्रालय के मंत्री कौन है, कल्चरल मिनिस्टर कौन है? तो याद रखना गजेंद्र सिंह शेखावत हैं, पर्यटन मंत्रालय भी इन्हीं के पास है। अगला प्रश्न देखते हैं अभी। कभी किसी को दिल दिया दिया। फिर अगला प्रश्न देखेंगे, अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अच्छा आगे बढ़ने से पहले बता दूं, लास्ट वीक जो मैं आपके लिए लेकर के आया था जिसमें हमने बात की थी 22 जुलाई से लेकर 28 जुलाई तक, वो मैं नए पैटर्न पे लेकर के आया था। पहले मैंने उसमें आपका टेस्ट लगवाया, फिर जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे वो मैंने आपको बताए। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को वो पैटर्न पसंद नहीं आया, तो इस बार मैंने फिर वो टेस्ट वाली बात नहीं रखी है जिसमें आपको मैं 4-5 सेकंड देता हूँ। अभी मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, डायरेक्ट आपको समझा रहा हूँ। ये जो टेस्ट वाली बात होगी इसको मैं अलग से लेकर के आऊँगा, मुझे लाना तो है लेकिन वो अलग से मैं सेशन लूंगा जिसमें फिर मैं टेस्ट ही लूंगा, कोई एक्सप्लेनेशन में नहीं रखूंगा। क्वेश्चन दूंगा, 2-5 सेकंड का आपको वक्त दूंगा, फिर मैं आंसर बता दूंगा, ठीक है। फिर हम अगले प्रश्न पे और बढ़ जाएंगे, फिर 2-4 सेकंड का वक्त दूंगा, फिर आंसर बता दूंगा। वो एक टेस्ट वाला अलग से ही टॉप 100 टॉप 50 क्वेश्चन का अलग से वीडियो लेकर के मैं आता रहूंगा, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा इस बार तो आपको पसंद आएगा। मैं सिर्फ प्रयास कर सकता हूं अलग अलग तरीके से कि कौन सा मेरा प्रयास आपको पसंद आ जाए, आपके लिए हेल्पफुल हो। तो इस बार देखते हैं कैसा रहता है आपका रिएक्शन। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बताया, मार्क करना क्या है प्रश्न कि अभी अड़तालीसवां फोर्टी एट नंबर का कोपा अमेरिका प्रतियोगिता ये किस देश ने जीत लिया है? तो इसका तो आंसर हो जाएगा अर्जेंटीना। अब याद रखेंगे ये जो कोपा अमेरिका है इसका संबंध किससे है, पहले तो याद रखना फुटबॉल से इसका संबंध है। कौन सा संस्करण है 2024 में, ये इसका फोर्टी एट्थ नंबर का संस्करण है। किसने जीता है? तो अर्जेंटीना ने जीता है। अर्जेंटीना ने ये 16वीं बार जीता है। अर्जेंटीना ने किसको हराया है? कोलंबिया को हराया है फाइनल में, ये याद रखना। अच्छा ये भी याद रखेंगे कि ये हुआ कहाँ पे, तो ये अमेरिका में हुआ है। अमेरिका में एक स्टेडियम है हार्ड रॉक स्टेडियम, आप देख लो यहाँ पे, कहाँ गया? ये अमेरिका में हुआ है। अमेरिका में जो मियामी शहर है वहाँ पे एक हार्ड रॉक स्टेडियम है, वहाँ पे इसका आयोजन किया गया। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है कि कौन सा हम बात कर रहे हैं प्रतियोगिता, कोपा अमेरिका फुटबॉल टूर्नामेंट है। 2024 में 48 नंबर का संस्करण हुआ और अर्जेंटीना जीत गया। ये रहा, अर्जेंटीना जीत गया, सोलहवीं बार जीता है, किसे हराया? कोलंबिया को हराया है। अर्जेंटीना जीता है, इसके स्टैटिक ध्यान रखेंगे, कैपिटल बुएनस आयर्स होती है, करेंसी है अर्जेंटीनी पीसो। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आएगा, याद रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि खर्ची पूजा महोत्सव ये कहाँ पे मनाया जाता है? तो खर्ची पूजा महोत्सव याद रखना ये त्रिपुरा का है। कहाँ का है? त्रिपुरा का है। और त्रिपुरा की स्टैटिक की बात करेंगे, कैपिटल अगरतला हो गई, मुख्यमंत्री हैं मणिक शाह और गवर्नर हैं इंद्रसेन रेड्डी। केर पूजा यहाँ पे होता है, कोकबोरोक भाषा महोत्सव यहाँ पे मनाया जाता है। कोकबोरोक भाषा ये यहीं की है। और याद रखना त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच में जो सीमा रेखा है उसको जीरो लाइन कहते हैं। कुछ और महोत्सव है यहाँ के, चापचारकुट महोत्सव हो गया, सागा दावा फेस्टिवल हो गया, मीदम ना फी महोत्सव, वांगला महोत्सव, इन सब का संबंध त्रिपुरा से है। और अभी हमने देखा प्रश्न में खर्ची पूजा महोत्सव, तो आंसर त्रिपुरा हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि बीएसएनएल के नए सीएमडी, बहुत सारे लोग अब जियो से बीएसएनएल में पोर्ट करा रहे हैं, बड़ा न्यूज में है बीएसएनएल। तो सीएमडी कौन बन गए? सीएमडी याद रखना कौन बन गए इसके? रॉबर्ट जे रवि बन गए हैं। किसके? बीएसएनएल के। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क करना इसको भी। अगला प्रश्न देखते हैं। अच्छा, ऑप्शन भी रिवाइज करा दूं क्या? ऑप्शन रिवाइज कराने से फिर आपका वीडियो लेंदी हो जाता है, फिर आप ये मत बोलना कि वीडियो लेंदी हो गया, फिर आप दोनों बातें कर देते हो, ये भी कह देते हो कि वीडियो लेंदी हो गया, फिर ये भी कहते हो ऑप्शन भी रिवाइज कराओ, दोनों बातें एक साथ लागू नहीं हो सकती है। चलो देखो, रजत शर्मा, ये अभी एनबीडीए, एनबीडीए मतलब news broadcasters and digital association, Bharat में समाचार प्रसारकों का सबसे बड़ा संगठन है, उसके ये अध्यक्ष बने हैं। सौम्या स्वामीनाथन हमने देखा था, राष्ट्रीय टीबी उन्मूलन कार्यक्रम के लिए इनको प्रमुख सलाहकार बनाया गया था। और सुजाता सोनिक की बात करें तो महाराष्ट्र की पहली महिला चीफ सेक्रेटरी मुख्य सचिव ये बनी थी। और बीएसएनएल की फुल फॉर्म क्या होती है? भारत संचार निगम लिमिटेड, जिसकी स्थापना होती है 1 अक्टूबर सन 2000 में। अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं कि अभी पहला विश्व ऑडियो विजुअल और मनोरंजन शिखर सम्मेलन ये कहां पर होगा? तो ये पहला है इसलिए प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। तो ये होगा गोवा में। कब होगा? इस साल ये नवंबर में होगा। और आपको पता है हर साल हम नवंबर में international film festival of India का आयोजन करते हैं, गोवा में ही, नवंबर में ही करते हैं। इस बार याद रखना ये इसका पचपनवा संस्करण, फिफ्टी फिफ्थ नंबर का एडिशन होगा, तो उसी के साथ इस समिट का आयोजन भी होगा। अच्छा, वैसे हमारे सूचना और प्रसारण मंत्री कौन है? वही है जिनके पास रेल मंत्रालय है, यानी कि अश्विनी वैष्णव, याद रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं 2024 यूईएफए यूरोपीय फुटबॉल चैंपियनशिप को किसने जीत लिया है? तो आंसर होगा स्पेन ने जीत लिया है। यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं? यूईएफए यूरोपीय फुटबॉल चैंपियनशिप, या इसी को आप यूरो कप भी कहते हो, इसका संबंध फुटबॉल से है। एक तो ये हो गया। 2024 में इसका सत्रहवां संस्करण था, जो कि कहाँ पे खेला गया था? बर्लिन, जर्मनी में। किसने जीत लिया? स्पेन ने जीत लिया है। चौथी बार स्पेन ने ये खिताब जीता है। फाइनल में किसे हराया? स्पेन ने इंग्लैंड को हराया है। इतना याद रखेंगे। और उसके बाद ये ध्यान में रख लो भाई, अभी 2024 वाला सत्रहवां संस्करण था, जो 2028 में होगा। भाई चार चार साल में होते हैं, भाई कितने? चार चार साल में होते हैं। तो जो 2028 में होगा वो अठारहवां संस्करण होगा। कहाँ कहाँ पे होगा? England, Scotland, Wales, Northern Ireland, और इसी को हम क्या कहते हैं, इन चारों को मिलाकर के ही आप यूके कहते हो। तो आप कह सकते हो यूके और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड में ये खेला जाएगा। उसके बाद 2032 में ये 19वां संस्करण इटली और टर्की में होगा, ये भी आप ध्यान में रखें। अच्छा, कई बार पूछा जा सकता है कि स्पेन की पुरुष फुटबॉल टीम को किस नाम से जाना जाता है? ला रोजा के नाम से ये फेमस है, तो ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा ये। अगला प्रश्न देखते हैं अभी। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किस राज्य के APCNF कार्यक्रम को पुर्तगाली गुलबेंकियन पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? तो इसका उत्तर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। यहाँ पे APCNF का मतलब हो गया Andhra Pradesh community managed natural farming, मतलब आंध्र प्रदेश समुदाय प्रबंधित प्राकृतिक खेती कार्यक्रम, इसे हिंदी में बोलेंगे। मतलब आंध्र प्रदेश में जो नेचुरल फार्मिंग हो रही है और जो समुदाय उसको मैनेज कर रहा है उनके लिए ये कार्यक्रम शुरू किया गया था। कब? 2016 में। उद्देश्य क्या था? नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करना। और अभी इसी कार्यक्रम को एक अवार्ड मिला है जिसका नाम है गुलबेंकियन अवार्ड 2024। और ये किसके द्वारा दिया जाता है, कौन देता है? तो ये पुर्तगाल के द्वारा दिया जाता है, ये याद रखेंगे। आंध्र प्रदेश का है ये कार्यक्रम जिसको ये अवार्ड मिला। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, और ये भी अच्छा प्रश्न है। क्या है प्रश्न? कि कृषि स्टार्टअप को सहायता देने के लिए एग्रीश्योर लॉन्च करने की घोषणा किसने की है? तो आंसर होगा नाबार्ड। तो अभी कृषि मंत्रालय ने नाबार्ड के साथ मिलकर के कृषि में नवाचार यानी कि इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए और ग्रामीण उद्यमों को समर्थन देने के लिए भी 750 करोड़ रुपए की राशि के साथ एक एग्रीश्योर नाम से एक फंड लॉन्च किया है। तो ये जो 700 करोड़ रुपए का ये जो फंड है एग्रीश्योर नाम से, तो इसे एग्रीकल्चर के क्षेत्र में जो स्टार्टअप हैं, जो एग्रीकल्चर के क्षेत्र में काम करते हैं, उनको आगे बढ़ाने के लिए ये पैसा इस्तेमाल किया जाएगा, मतलब उनकी आर्थिक सहायता दी जाएगी इसके थ्रू। तो ये ध्यान रखेंगे। यहाँ पे एग्रीश्योर की फुल फॉर्म भी है, agri fund for startups and rural enterprises, जो मैंने आपको हिंदी में समझाया वो यहाँ पे लिखा हुआ है।
नाबार्ड की स्टैटिक देखें, पहले तो फुल फॉर्म ध्यान रखेंगे। National Bank for Agriculture and Rural Development स्थापना होती है 1982 में, और किस समिति पे इसकी, किस समिति की सिफारिश पे स्थापना होती है? शिवरमन समिति, मुंबई में मुख्यालय है और इसके हेड हैं के वी शाजी। ये पॉइंट ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि मांसाहारी भोजन पर प्रतिबंध लगाने वाला, बैन लगाने वाला दुनिया का ये पहला शहर बन गया है, कौन सा है? तो आंसर होगा पालीताना। और ये कहाँ पर है? गुजरात के भावनगर जिले में है ये पालीताना शहर, और दुनिया का ये पहला शहर बन गया है जिसने मांसाहारी भोजन पर बैन लगा दिया है। इस पालीताना शहर को जैन मंदिरों का शहर भी कहा जाता है, तो इसका नाम ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में किसने इंटरनेट और मोबाइल बैंकिंग सुरक्षा को बढ़ाने के लिए सेफ्टी रिंग नाम से एक फीचर लॉन्च किया है? तो आंसर होगा पंजाब नेशनल बैंक ने। तो सिंपल सा याद रखेंगे, पंजाब नेशनल बैंक, इसने इंटरनेट बैंकिंग और banking security, mobile banking security को और सिक्योर करने के लिए ये सेफ्टी रिंग नाम से एक फीचर लॉन्च किया है। किसने किया है? पंजाब नेशनल बैंक ने। पंजाब नेशनल बैंक की स्टैटिक देखें तो स्थापना होती है 1894, नई दिल्ली में मुख्यालय मिल जाएगा। एमडीसीओ अतुल कुमार गोयल है और इसकी टैगलाइन होती है the name you can bank upon. तो इस प्रश्न को ध्यान रखना, अच्छा प्रश्न है ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछें कि रवांडा देश के नए राष्ट्रपति कौन बन गए हैं? रवांडा ये अफ्रीकी देश है, तो इसका उत्तर हो जाएगा पॉल कागामे, यहाँ के नए राष्ट्रपति बन गए हैं। रवांडा जैसा कि आप जानते हो अफ्रीकी महाद्वीप का एक देश है। चलो मैं आपको ले चलता हूं रवांडा, ये रहा मैप में रवांडा। तो कैपिटल इसकी किगाली होती है, करेंसी है रवांडा फ्रैंक, और प्रेसिडेंट कौन बन गए हमने देखा अभी पॉल कागामे बन गए हैं। याद रखना इस देश को हजारों पहाड़ियों की भूमि के रूप में भी जाना जाता है, तो याद रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी अमित शाह ने पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन ये कहां से किया है? तो इसका उत्तर होगा इंदौर। अमित शाह जो हमारे गृह मंत्री भी हैं और सहकारिता मंत्रालय भी इन्हीं के पास है, और अभी इन्होंने मध्य प्रदेश के इंदौर से राज्य के सभी 55 जिलों में ये प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस को लॉन्च किया है, इसका उद्घाटन किया है। मतलब क्या हो गया इसका? मतलब ये हो गया कि मध्य प्रदेश के जितने भी 55 जिले हैं उनमें जो भी यूनिवर्सिटीज है उन्हें अपग्रेड किया जाएगा प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस में। और इससे फायदा क्या होगा? इससे स्टूडेंट्स को ये फायदा होगा कि वो अपने मूल विषय के साथ साथ अपने इंटरेस्ट का कोई भी विषय पढ़ सकते हैं। उदाहरण के तौर पे एग्जाम्पल बताऊं तो एक कॉमर्स का स्टूडेंट है, उसका इंटरेस्ट अगर टेक्नोलॉजी में है तो वो टेक्नोलॉजी वाला जो उसका सब्जेक्ट है उसमें भी डिप्लोमा कोर्स कर सकता है। उसी तरह से कोई टेक्नोलॉजी साइंस का स्टूडेंट है, अगर उसको बायो में इंटरेस्ट है तो बायो में वो डिप्लोमा कर सकता है, आर्ट्स का कोई भी सब्जेक्ट लेके उसमें डिप्लोमा कर सकता है। ये इसका बेनिफिट होगा। तो प्रश्न क्या पूछ रहा था, पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन कहां से किया गया? इंदौर से किया गया है, ये ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर आपसे पूछ रहे हैं कि उत्तराखंड ने कहां पर अपनी पहली बर्ड गैलरी खोली है, तो आंसर होगा देहरादून में। और क्या होगा इस बर्ड गैलरी में? ये उत्तराखंड की पहली है, याद रखना, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये जो बर्ड गैलरी है इसमें उत्तराखंड के पक्षियों की हाई रेजोल्यूशन वाली तस्वीरें दिखाई गई है, जिससे विजिटर्स को राज्य के पक्षियों की आकर्षक झलक दिखाई जाएगी। और आप कह सकते हो कि उत्तराखंड में भारत में सबसे अधिक पक्षी प्रजातियां पाई जाती है, जिनकी संख्या 710 से भी ज्यादा है। आप कह सकते हो कि देश के पक्षी प्रजातियों का 50% से अधिक यहीं पे दिखता है। ध्यान रखना, उत्तराखंड ने कहां पर अपनी पहली बर्ड सेंचुरी खोली है? देहरादून में। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं, अभी जुलाई में ही भारतीय नौसेना और अमेरिकी नौसेना के बीच में समुद्री साझेदारी अभ्यास यानी कि मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज ये कहां पे आयोजित किया गया? तो आंसर होगा अरब सागर में। किस किस के बीच में हुआ ये? ये भारतीय सेना और अमेरिकी सेना के बीच में ये एक मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज है। और कहां पे हुआ ये? अरब सागर में हुआ। और इस एक्सरसाइज में भारतीय सेना की तरफ से हमारा जो जहाज है आईएनएस आदित्य और आईएनएस विशाखापत्तनम, इन्होंने हिस्सा लिया है। उद्देश्य था समुद्री सुरक्षा को बढ़ावा देना। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे अभी वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड्स 2024 का खिताब ये किसने जीता है? तो आंसर होगा भारत चैंपियन ने। तो याद रखना हम यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड्स 2024 की बात कर रहे हैं। इसका ये पहला एडिशन था जो कि अभी कहाँ पे हुआ, इंग्लैंड में हुआ। इसे भारत चैंपियन ने जीत लिया है। किसे हराया? तो पाकिस्तान को हराया है। कहाँ पे हुआ था मैंने आपको बताया, बर्मिंघम इंग्लैंड में ये हुआ था। मतलब ये एक टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट है जिसमें जो रिटायर ले चुके क्रिकेटर्स होते हैं वो हिस्सा लेते हैं। इसका आयोजन किया, ऑर्गेनाइज किया England and Wales cricket board ने। पहला संस्करण था अभी 2024 वाला, ये याद रखना। और इसमें प्लेयर ऑफ द सीरीज कौन रहे? यूसुफ पठान जो कि भारत के हैं। और प्लेयर ऑफ द मैच जो फाइनल था उसमें प्लेयर ऑफ द मैच रहे अंबाती रायडू, ये भी भारतीय हैं। तो ध्यान रखना, पहला संस्करण था तो इंपॉर्टेंट बन सकता है एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं कि अभी अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन ने लाल सागर में बचाव कार्य के लिए अभी किसे असाधारण बहादुरी पुरस्कार से सम्मानित किया? तो आंसर होगा अभिलाष रावत को। एक्चुअली में अभी लाल सागर में हैती विद्रोहियों के द्वारा एक मिसाइल हमले से जहाज में आग लग गई थी, तो उस आग पर काबू पाने और जहाज पर तैनात लोगों की जान बचाने के लिए भारतीय जो कप्तान है अभिलाष रावत, इनको अभी इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन 2024 पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और इसी पुरस्कार को ये असाधारण बहादुरी पुरस्कार बोला जा रहा है। तो इनका नाम याद रखना आप, तो अभिलाष रावत का नाम एग्जाम में इस तरह का प्रश्न आएगा तो अभिलाष रावत नाम आपको देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर इस प्रश्न में पूछ रहे हैं कि अभी किस देश में भारतीय मूल के डॉक्टर के नाम पर सड़क का नाम रखा गया है, तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। तो यूनाइटेड अरब अमीरात के अबू धाबी में एक सड़क का नाम भारतीय मूल के एक डॉक्टर हैं जिनका नाम है जॉर्ज मैथ्यू, उनके नाम पर रखा गया है। जॉर्ज मैथ्यू, इन्होंने यूनाइटेड अरब अमीरात के स्वास्थ्य सेवा में महत्वपूर्ण योगदान दिया है, इसीलिए इनको ये सम्मान मिला है। वैसे भारत में किस राज्य से ये बिलोंग करते हैं, तो ये केरल से बिलोंग करते हैं, तो इनका नाम याद रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं कि अभी विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस 2024 ये कब मनाया गया? इंग्लिश में बोलोगे तो world day for international justice, तो आंसर होगा 17 जुलाई को। और इसी तरह का एक और दिवस है अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस, ये भी याद रखना, अभी कुछ समय पहले ही हमने इसको मनाना शुरू किया। इंटरनेशनल वुमेन जजेस डे ये 10 मार्च को मनाया जाता है। वैसे आप जानते हो अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट, इसका मुख्यालय आपको कहाँ पे मिलेगा? द हैग, नीदरलैंड में। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं सीएसआईआर की अभी चीफ कौन बनी है, तो आंसर होगा नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी। और इसकी चीफ बनने वाली याद रखना ये पहली महिला है, और ये अभी नहीं बनी है, ये ऑलरेडी पहले बन चुकी थी, अभी तो इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है, दो साल के लिए इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। ये 2022 में इस पद पर आई थी, सीएसआईआर की ये डायरेक्टर जनरल बनी थी, इस पद पर आने वाली ये पहली महिला थी। इंपॉर्टेंट नाम है नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी इनका नाम है। सीएसआईआर की बात करें, इसकी फुल फॉर्म होती है वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद, council of scientific and industrial research. इसकी स्थापना होती है 1942 में और नई दिल्ली में इसका मिलेगा आपको मुख्यालय। तो इनका नाम ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। तो इस प्रश्न में पूछ रहे हैं कि एशिया की पहली स्वास्थ्य अनुसंधान प्री क्लिनिकल नेटवर्क सुविधा का भी उद्घाटन कहां पे किया गया? तो आंसर होगा फरीदाबाद में। किसने उद्घाटन किया? हमारे जो केंद्रीय मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, अभी उन्होंने ही फरीदाबाद में ये एशिया के पहले स्वास्थ्य अनुसंधान संबंधी प्री क्लिनिकल नेटवर्क फैसिलिटी का भी उद्घाटन किया है। याद रखना ये एशिया का तो पहला है, लेकिन ये विश्व का नवा है। होगा क्या यहाँ पे अगर इसकी बात करें तो रोगजनकों यानी कि पैथोजेंस पर शोध कार्य होंगे जो श्वसन संबंधी बीमारियों का कारण बनते हैं। तो इतना सा याद रखना, कहाँ पे? फरीदाबाद में। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं कि यूरोपीय संसद के अध्यक्ष के रूप में भी किसे चुना गया? तो आंसर होगा Robert, Robert Metsola. Robert Metsola एक बार फिर से यूरोपीय संसद का इनको अध्यक्ष चुना गया है, ये महिला है और आप कह सकते हो यूरोपीय संसद के अध्यक्ष के रूप में दूसरे कार्यकाल प्राप्त करने वाली ये पहली महिला है। अच्छा, ये जरूर याद रखना ये किस देश की है। इस तरह के जो इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट्स होते हैं इसमें इनके देशों के नाम जरूर याद रखा करो। तो ये माल्टा देश से बिलोंग करती हैं। ये इंपॉर्टेंट ऑप्शंस हैं तो मैं आपको जरूर रिवाइज कराऊंगा, जैसे कि एलिसा दी मैद्रोजा, ये भी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की हेड बनी थी, इस पद पर आने वाली ये पहली महिला है। और ये किस देश से हैं? ये मैक्सिको से बिलोंग करती हैं। और एंटोनिया कोस्टा की बात करें, यूरोपीय परिषद के नए अध्यक्ष बने और ये किस देश से हैं? ये पोर्टुगल से हैं। उर्सुला वॉन डेर लेन की बात करें, यूरोपियन यूनियन की अभी ये प्रेसिडेंट हैं। अब ये कुछ नाम मैंने आपको Daily Current Affairs वाली क्लास में बताए थे, तो ये नाम मैं आपके लिए होमवर्क के रूप में छोड़ रहा हूं, आप बताएंगे ये क्या बने हैं और किस देश से बने हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं, अभी दुनिया की पहली थ्री डी प्रिंटेड इलेक्ट्रिक एब्रा का भी परीक्षण, एक टेस्टिंग कहां पे की गई? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात में। तो याद रखिएगा ये दुनिया की पहली थ्री डी प्रिंटेड इलेक्ट्रिक एब्रा है जिसके भी टेस्टिंग दुबई यूएई में की गई है। एब्रा का क्या मतलब हो गया? एक तरह की ये बोट आप कह सकते हो, ये बोट ही है जो कि थ्री डी प्रिंटेड तकनीक से तैयार की गई है और ये एक इलेक्ट्रिक है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं कि अमेरिका ने वर्ष 2026 से किस देश में लंबी दूरी की मिसाइलें तैनात करने की अभी घोषणा की है? तो आंसर होगा जर्मनी ने। अच्छा, पहले तो आप ये याद रखना कि अभी जो नाटो की 2024 में जो बैठक हुई वो कहाँ पे हुई? वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में हुई है। और यहीं पे अभी ये फैसला लिया गया, यहीं पे ये तय किया गया कि जो अमेरिका है वो जर्मनी में कब से 2026 से लंबी दूरी की मिसाइलें तैनात करेगा। उद्देश्य साफ है, रशिया को काउंटर करना। पहले हम जर्मनी की बात कर लेते हैं, स्टैटिक देखते हैं जर्मनी के। चलो मैं आपको जर्मनी ले चलता हूं ना, ये रहा मैप में जर्मनी, कैपिटल बर्लिन होती है, करेंसी यूरो हो गई, प्रेसिडेंट है फ्रैंक वॉल्टर स्टेनमेयर और चांसलर है ओलाफ स्कोल्ज। अच्छा, जर्मनी से एक इंपॉर्टेंट नाम मुझे याद आ रहा है तो मेरे को बताना जरूरी है। अभी जर्मनी की एक लेखिका है जिनका नाम है जेनी एर्पेनबेग, जेनी एर्पेनबेग उनका नाम है। अभी 2024 का अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार उन्होंने जीता था उनके नॉवेल कैरोस के लिए, पढ़ा था हम लोगों ने। और ये प्रश्न अभी उत्तराखंड के किसी एग्जाम में भी पूछा गया था, तो इंपॉर्टेंट प्रश्न याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं अब। फिर पूछ रहे हैं अभी हाल ही में एशियाई हाथी को हर्पीज वायरस के लिए दुनिया का पहला टीका ये कहां पे लगाया गया है? देखो, अब तक हाथी हर्पीज वायरस के लिए कोई टीका नहीं था जो एशियाई हाथियों को प्रभावित कर रहा है। ये जो हर्पीज वायरस है वो कई हाथियों की मौत का कारण बन चुका है। पर अभी अमेरिका के टेक्सास में ह्यूस्टन चिड़ियाघर में एक टेस नाम का एशियाई हाथी है और हर्पीज वायरस के लिए पहली बार इसे टीका लगाया गया है। ये प्रश्न है, तो यही पूछा कि एशियाई हाथी को हर्पीज वायरस के लिए दुनिया का पहला अभी टीका कहाँ पे लगाया गया? अमेरिका में लगाया गया, ये याद रखना। आप जानते हो प्रोजेक्ट एलिफेंट हम कब लेकर के आए थे, कब लॉन्च हुआ था? 1992 में। 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर आया था, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं, अभी चर्चा में रहा था नासा का चेपिया प्रोजेक्ट, इसका संबंध किस ग्रह से है? तो आंसर होगा मंगल ग्रह से, यानी कि मार्स से। चेपिया का क्या मतलब हो गया? Crew health performance exploration analogue. देखो नासा का, ये नासा का है प्रोजेक्ट, तो नासा का एक लक्ष्य है कि 2030 तक इनको मंगल ग्रह पर अंतरिक्ष यात्रियों को भेजना है। अब जब वहां पे इंसानों को भेजेंगे तो भाई वहां पे अलग-अलग पारिस्थितिकी तंत्र है, वहां का पर्यावरण एनवायरनमेंट कैसा है, तो वहां पे हम इंसानों को उसका सामना करना पड़ेगा, वैसे हमारी आदत नहीं है, तो वहां पे उनकी फिजिकल और मेंटल हेल्थ पे क्या प्रभाव पड़ेगा, उन्हें किस प्रकार अपने आप को जीवित रखना है, यही सबकी ट्रेनिंग अभी से दी जा रही है। अभी से कहाँ पे देंगे? अभी तो वो मंगल पे है नहीं, वो तो पृथ्वी पे है। तो मंगल के जैसा ही यहाँ पे वातावरण क्रिएट किया जा रहा है और उसकी आदत उनको डाली जा रही है, इंसानों को प्रैक्टिस कराई जा रही है, ट्रेनिंग दी जा रही है, ताकि भाई जब तुम 2030 में जाओगे तो तुम्हें अजीब ना लगे, नया नया ना लगे, तुम वह वातावरण को झेल पाओ। तो सेपिया प्रोजेक्ट मैंने आपको समझा दिया, नासा का है, किसके लिए है? मंगल के लिए है, ये ध्यान में रखना। अच्छा, अब आप लोगों के लिए एक होमवर्क प्रश्न है, मार्स के दो उपग्रह हैं, उनके नाम क्या है, ये आपको बताना है, ये आपके लिए होमवर्क प्रश्न है। हम अगला प्रश्न देखेंगे। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि हरेला पर्व ये कहां पे मनाया जाता है? आप सभी को पता होगा, इसका उत्तर होगा उत्तराखंड। हरेला फेस्टिवल का संबंध किससे है? उत्तराखंड से है। लेकिन इसी तरह से अगर पूछ लिया जाए हरेली, हरेली उत्सव, तो इसका संबंध छत्तीसगढ़ से है। देखो ऑप्शन में मैंने छत्तीसगढ़ भी डाला है और पहला ही ऑप्शन छत्तीसगढ़ है। तो हरेला उत्तराखंड और हरेली छत्तीसगढ़, ऐसे ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर इस प्रश्न में पूछ रहे हैं कि अभी नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 18 जुलाई को। 18 जुलाई को मनाते हैं नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे के रूप में, पहली बार 2010 में मनाया गया था। बाकी और भी इनके बारे में मैंने आपको डिटेल जानकारी दी थी Daily Current Affairs वाली क्लास में, तो अभी मैं आपको इतना नहीं बता रहा हूं, अभी हम क्वेश्चन और आंसर देख रहे हैं। बाकी आप चाहो तो रीड कर सकते हो वीडियो को पॉज करके। अच्छा, ये जरूर ध्यान रख लेना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, प्रश्न आ सकता है। अभी नेल्सन मंडेला से संबंधित दो अवार्ड हमने देखे थे, एक विनोद गणात्रा को मिला है फिल्मों में उनके योगदान के लिए, कौन सा? Nelson Mandela life time achievement award, और एक डब्ल्यू एच ओ ने 2024 का नेल्सन मंडेला पुरस्कार दिया था निमहंस नामक संस्थान को, जो कि भारत का है। याद रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर पूछ रहे हैं अभी किस राज्य सरकार ने बेरोजगार युवाओं के लिए लाडका भाऊ योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो बच्चों के लिए है, मतलब जो मेल हैं उनके लिए है ये लाडका भाऊ योजना युवाओं के लिए। क्या होगा इसमें, जो बेरोजगार पुरुष हैं उनको जॉब के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी और साथ में पैसा भी दिया जाएगा। अब पैसे की बात आती है तो पूछोगे कितना पैसा, तो अगर बारहवीं पास कोई बच्चा है तो छह हजार रुपये मिलेंगे, डिप्लोमा होल्डर है तो आठ हजार रुपये, अगर ग्रेजुएशन की डिग्री उसके पास है तो दस हजार रुपये प्रति महीना उसे दिया जाएगा। इसी तरह से अभी महाराष्ट्र ने आपको बता दूं महिलाओं के लिए मुख्यमंत्री माझी लाडकी बहन योजना शुरू की थी, जिसमें महिलाओं को हर महीने कितने रुपए, पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे। तो ये भी ध्यान में रखना और ये भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं डब्ल्यू एस एफ विश्व जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप 2024 का आयोजन ये कहां पे किया गया? तो आंसर होगा अमेरिका में किया गया। बात करते हैं क्या है ये, तो डब्ल्यू एस एफ इसका मतलब हो गया वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन। तो W S F world junior squash championship 2024 इसको बोला गया। कहाँ पे हुआ? अमेरिका के ह्यूस्टन टेक्सास में हुआ। और इसमें मेन सिंगल में अगर हम देखेंगे तो जो भारतीय हैं शौर्य बावा, इन्होंने यहाँ पे ब्रोंज मेडल जीता है। अब ब्रोंज जीता है लेकिन ये भारतीय हैं इसलिए हम इनका नाम पढ़ रहे हैं, और इनका नाम इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वर्ल्ड जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप में पदक जीतने वाले ये दूसरे भारतीय हैं, इसमें हमारा ये दूसरा पदक है। तो फिर पहले भारतीय कौन थे जो पदक लेकर के आए थे इसमें? कुश कुमार 2014 में ब्रोंज, वो भी ब्रोंज लेकर के आए थे, लेकिन वो पहला पदक इस चैंपियनशिप में लेकर के आए थे भारत की तरफ से। और ये अभी शौर्य बावा दूसरे भारतीय बन गए हैं पदक लाने वाले। तो अच्छा, ये तो ब्रोंज लेकर के आए, फिर भी हम जानना तो चाहेंगे कि मेंस में गोल्ड कौन लेकर के आए। तो मिस्र के मोहम्मद जकारिया ने गोल्ड जीता है। वही वुमेन सिंगल की बात कर लेंगे तो उसको जीता है अमीना ओरफी ने, ये मिस्र यानी कि इजिप्ट की है। देखो वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन की स्टैटिक देख लेते हैं। स्थापना होती है 1967, मुख्यालय इंग्लैंड में है और इसके जो प्रेसिडेंट है वो जेना वॉल्टर जिनका नाम है। ठीक है, सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि नवे महिला क्रिकेट एशिया कप की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है। एक्चुअली में ये हो चुका है, तो चलो प्रश्न ये बन जाता है, चलो ये होमवर्क प्रश्न ही हो जाएगा आपके लिए। तो प्रश्न सुनना, अभी जो वुमेन क्रिकेट एशिया कप हुआ कौन सा संस्करण था? नवा संस्करण था, एक तो ये याद रखना है। कहां पे हुआ ये तो मैं आपको बता देता हूं, ये श्रीलंका में हुआ। अब आपको क्या बताना है, क्योंकि ये हो चुका है, Daily Current Affairs वाली क्लास में हम पढ़ चुके हैं। आपको बताना है इसमें विनर कौन रहा, किसने जीत लिया है और रनर अप कौन रहा है। ये प्रश्न मैं आपके लिए छोड़ के जा रहा हूं, आपको बताना ही है ये, और आपको याद भी होना चाहिए क्योंकि प्रश्न इंपॉर्टेंट है। भारतीय क्रिकेट टीम की इसमें कप्तान कौन रही है, अगर हम इसकी बात कर लें तो हरमनप्रीत कौर यहाँ पे कप्तान रही है। इसका आयोजन किसके द्वारा किया जाता है? वैसी बात है, एशियन क्रिकेट काउंसिल इसका आयोजन करता है। और इसकी स्टैटिक अगर हम बात करें तो कोलंबो श्रीलंका में इसका मुख्यालय मिलेगा और इसके हेड कौन है? जय शाह इसके हेड हैं, जो कि बीसीसीआई के महासचिव भी हैं।
अभी आगे ही प्रश्न में हम पढ़ेंगे कि अभी जो पुरुषों का एशिया कप होगा 2025 वाला और 2027 वाला, वो कहाँ पे होगा? चलो वो मैं आपको बता देता हूँ। 2025 वाला तो भारत में होगा और 2027 वाला ये बांग्लादेश में होगा। ठीक है, ये वैसे हम आगे पढ़ेंगे, आगे फिर से मैं आपको बताऊंगा, थोड़ा डिटेल में बताऊंगा, लेकिन अभी जो मैंने प्रश्न पूछा उसका उत्तर कीजिएगा। अभी हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि अभी हाल ही में नवे महिला क्रिकेट एशिया कप की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? एक्चुअली में ये हो चुका है, तो प्रश्न ये हो जाएगा किस देश में हुआ। चलो ये आपके लिए मैं होमवर्क प्रश्न छोड़ता हूं। तो पहले तो ये याद रखेंगे किसकी हम बात कर रहे हैं, वुमेन्स क्रिकेट एशिया कप की हम बात कर रहे हैं। 2024 में इसका कौन सा संस्करण है, कौन सा एडिशन है, नवा संस्करण है, कहाँ पे हुआ? श्रीलंका में हुआ। और श्रीलंका में भी ये कहाँ पे, दाम्बुला में जो रंगीरी दाम्बुला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम है वहां पे खेला गया और ये हो चुका है। तो आपको यही बताना है कि ये नवा संस्करण 2024 में जो हुआ श्रीलंका में हुआ, इसको किसने जीत लिया है, किसको हराया है। भारत की यहाँ पे कप्तान हरमनप्रीत कौर रही थी, ये मैंने आपको बता दिया। इसका आयोजन कौन करता है? एशियन क्रिकेट काउंसिल इसका आयोजन करता है, जिसके स्टैटिक देख लो, हेडक्वार्टर कोलंबो श्रीलंका में है और इसके हेड हैं जय शाह। जय शाह आप जानते हो ये बीसीसीआई के महासचिव हैं। तो जो मैंने आपसे पूछा उसका उत्तर करना। इसी तरह का एक प्रश्न हम आगे देखेंगे कि जो पुरुषों का जो एशिया कप है, एक तो 2025 में और एक 2027 वाला, कौन होस्ट करेगा, ये हम पढ़ चुके हैं। चलो ये भी आपके लिए होमवर्क प्रश्न ले लो। मैंने क्या कहा, Daily Current Affairs वाली क्लास में ये सारे पॉइंट्स मैं आपको बता चुका हूं, यहाँ पे भी आपको बताऊंगा, फिर से बताऊंगा। अभी जो प्रश्न पूछ रहा हूं ना, ऐसा नहीं है ये छोड़ दूंगा, मैं आपको बताऊंगा, आगे ये प्रश्न हम कवर करेंगे तो वहां मैं बताऊंगा। लेकिन अभी मैं आपसे पूछ रहा हूं, उससे पहले देखते हैं फिर भी किस किस को पता है, बताओ। हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि एशियाई पैरालंपिक कमेटी की साउथ एशिया के लिए प्रतिनिधि अभी किसे चुना गया रिप्रेजेंटेटिव के रूप में, तो आंसर होगा दीपा मलिक को। देखो भारत की पैरालंपिक खिलाड़ी हैं दीपा मलिक और अभी इन्हीं को एशियन पैरालंपिक कमेटी में साउथ एशिया के लिए प्रतिनिधि यानी कि रिप्रेजेंटेटिव के रूप में चुना गया है। वैसे आपको बता दूं दीपा मलिक ये भारतीय पैरालंपिक कमेटी की पूर्व अध्यक्ष भी रह चुकी हैं। इनका संबंध किस खेल से हुआ करता था? तो Deepa Malik shot put, javelin throw के साथ साथ तैराकी और मोटर साइकिलिंग की पैरा खिलाड़ी भी रही हैं और वे अभी तक भारत के लिए राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में 33 गोल्ड और 4 सिल्वर मेडल ला चुकी है। 2012 में अर्जुन पुरस्कार मिला, 2017 में पद्मश्री और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार भी इनको मिल चुका है, वो 2019 में मिला था। आप जानते हो इंडियन पैरालंपिक कमेटी के हेड कौन है, अभी बनाए गए थे देवेंद्र झाझरिया उनका नाम है, जेवेलियन थ्रोवर है वो, तो ये नाम ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर पूछ रहे हैं अभी भारतीय भाषाओं में बाईस हजार पुस्तकें तैयार करने के लिए भी अस्मिता परियोजना को किसने शुरू किया है? तो यूजीसी और एजुकेशन मिनिस्ट्री ने। यहाँ पे अस्मिता का क्या मतलब हो गया? Augmenting study materials in Indian languages through translation and academic writing. UGC की बात करें, फुल फॉर्म होती है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, स्थापना होती है 1953, नई दिल्ली में मुख्यालय है। इसके हेड कौन है? एम जगदीश कुमार, नाम याद में रखना। आपको याद हो तो यूजीसी ने एक तो उत्साह और एक पोप पोर्टल लॉन्च किया था, उससे पहले सीयू चयन पोर्टल भी इन्होंने लॉन्च किया था, तो ये भी ध्यान में रखिएगा। और अभी अस्मिता प्रोजेक्ट इन्होंने शुरू किया है, ये भी ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि हमारे जो विदेश मंत्री है सुब्रमण्यम जयशंकर जी, इन्होंने भारत के पहले विदेशी जन औषधि केंद्र का उद्घाटन कहाँ पे किया? तो आंसर होगा मॉरिशस में। अभी ये जो सुब्रमण्यम जयशंकर जी हैं ये मॉरिशस की यात्रा पर गए हुए थे और वहीं पर उन्होंने जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया। ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि भारत के बाहर खुलने वाला ये पहला जन औषधि केंद्र है। तो यहाँ पे अब जो हमारी जेनेरिक मेडिसिन है जो सस्ती होती है ब्रांडेड दवाइयों से काफ़ी सस्ती होती है, काम वैसा ही करती है, वो यहाँ पे आम लोगों को मिल सकेगी। भारत इसकी आपूर्ति करेगा। कहाँ पे? मॉरिशस में खुला है। प्रश्न याद रखना इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलो मॉरिशस की बात करते हैं, मैं आपको ले चलता हूँ मॉरिशस। तो ये रहा इधर मॉरिशस, कैपिटल पोर्ट लुइस है। ये हिंद महासागर में स्थित एक द्वीपीय देश है, आप देख सकते हो, अफ्रीकी देश भी आप इसे कहोगे। और हमने कहा कैपिटल पोर्ट लुइस है, करेंसी है मॉरिशियन रुपी और प्रधानमंत्री हैं प्रवीण जुगनौथ, पृथ्वीराज सिंह रूपन यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। अच्छा, अगर आपसे पूछे जन औषधि दिवस कब मनाया जाता है तो वो भी जरूर याद रखिएगा, वो 7 मार्च को होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं फिर। तो इस प्रश्न में क्या पूछ रहे हैं और इंपॉर्टेंट मार्क करना इस प्रश्न को कि गेवरा कोयला खदान ये कहां पर स्थित है, जिसे वर्ल्ड एटलस डॉट कॉम द्वारा दुनिया की दूसरी, दूसरी सबसे बड़ी कोयला खदान का दर्जा दिया गया है। तो ये आपको मिलेगा छत्तीसगढ़ में। तो छत्तीसगढ़ की एक्चुअली में दो कोयला खदानों को अभी वर्ल्ड एटलस डॉट कॉम की दुनिया की टॉप 10 कोयला खदानों में शामिल किया गया है। कौन कौन सी हैं वो खदानें? एक तो छत्तीसगढ़ की गेवरा खदान जो इस लिस्ट में दूसरे स्थान पर है, और दूसरी छत्तीसगढ़ की कुसमुंडा खदान जो कि इस लिस्ट में चौथे स्थान पर है। वैसे इस लिस्ट में संयुक्त राज्य अमेरिका, अमेरिका की ब्लैक थंडर खदान को दुनिया की सबसे बड़ी कोयला खदान का दर्जा दिया गया। वैसे मैं आपको बता दूं जो चाइना है दुनिया में कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता देश है, यानी कि उत्पादक यानी कि प्रोड्यूसर और उपभोक्ता यानी कि कंज्यूमर है। और विश्व में भारत की बात करें तो दूसरा सबसे बड़ा कोयला उत्पादक देश ये भारत है। वैसे अमेरिका के पास दुनिया का सबसे बड़ा ज्ञात कोयला भंडार है।
अच्छा, कोयले के प्रकार से प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, कई बार ये प्रश्न एग्जाम में आ चुका है और इसको मैंने इसी तरह से अरेंज कर दिया है। जो सबसे अच्छा कोल होता है वो एंथ्रासाइट है, बिटुमिनस, फिर लिग्नाइट, फिर पीट सबसे कम अच्छा होता है। कार्बन की प्रेजेंस जिसमें सबसे ज़्यादा होती है वो सबसे अच्छा है, जिसमें सबसे कम कार्बन की प्रेजेंस होती है वो कम अच्छा होता है। तो इसी ऑर्डर में आप ध्यान रखेंगे। एग्जाम में यही प्रश्न आता है, इनको उल्टा पुल्टा ऑर्डर कर देता है और पूछता है कि बताओ इसको सही ऑर्डर में जमाओ, सबसे अच्छे से बेकार कोयले के रूप में। तो ये ध्यान रखेंगे। मेन प्रश्न हमारा ये था, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं। तो इस प्रश्न में पूछ रहे हैं अभी अंतरिक्ष अनुसंधान समिति के द्वारा किस अंतरिक्ष वैज्ञानिक को फेरी मेसी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा प्रहलाद चंद्र अग्रवाल को। तो भारतीय अंतरिक्ष वैज्ञानिक हैं प्रहलाद चंद्र अग्रवाल, एक का नाम है और दूसरे का नाम अनिल भारद्वाज है। और इन्हीं को अंतरिक्ष अनुसंधान में उनके योगदान के लिए अभी दक्षिण कोरिया के बुसान शहर में जो द्विवार्षिक बैठक हुई अंतरिक्ष अनुसंधान समिति की, वहां पे इनको सम्मानित किया गया। ये बैठक अभी फोर्टी फिफ्थ नंबर की हुई है, कहाँ पे? साउथ कोरिया के बुसान में। तो प्रहलाद चंद्र अग्रवाल को तो हैरी मैसी पुरस्कार मिला, उसके अलावा एक छोटे ग्रह का नाम उनके नाम पे रखा गया और जो अनिल भारद्वाज है उनको विक्रम साराभाई पदक से सम्मानित किया गया। किसकी बैठक हुई, किसने ये सम्मानित किया, कहाँ पे? तो हमने बात की अंतरिक्ष अनुसंधान समिति की। इंग्लिश में बोलोगे तो कमिटी ऑन स्पेस रिसर्च, जिसे आप शॉर्ट में कॉस्पर बोलते हो, जिसका मुख्यालय नाइनटी, जिसकी स्थापना हुई थी 1958 में, मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। और अभी हमने देखा इसकी जो फोर्टी फिफ्थ नंबर की बैठक हुई कहाँ पे हुई, साउथ कोरिया के बुसान में हुई है। ये याद रखना, हर दो साल में इसकी बैठक होती है। तो सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस इंटरनेशनल चेस डे ये कब मनाते हैं? तो आंसर होगा 20 जुलाई को मनाते हैं हर बार। इंटरनेशनली चेस को रेगुलेट करने वाली जो बॉडी है उसको आप कहते हो फिडे। तो फिडे की अगर हम बात करें तो इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा लोजेन स्विट्जरलैंड में। और फिडे की स्थापना कब होती है? 1924 में। हेडक्वार्टर हमने देखा लोजेन स्विट्जरलैंड में है। प्रेसिडेंट आर्केडी ड्वोर्कोविच और इसके वाइस प्रेसिडेंट विश्वनाथन आनंद हैं। इतना आप ध्यान रखना इसके स्टैटिक। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि दूसरे एशिया प्रशांत मंत्री स्तरीय सम्मेलन की मेजबानी ये कौन सा देश करेगा? तो आंसर होगा भारत करेगा। तो याद रखना, भारत ये अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन के साथ मिलकर के इस दूसरे एशिया पैसिफिक मंत्री स्तरीय बैठक यानी कि एशिया पैसिफिक मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस की मेजबानी करेगा। सितंबर में होगा इस साल ये। और अगर बात करें इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन की, स्टैटिक देखते हैं इसके। स्थापना होती है 1947, हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल कनाडा में है और इसके सेक्रेटरी जनरल जुआन कार्लोस है। सदस्य देश इसके कितने हैं? 193 है। भारत भी इसका एक सदस्य देश है, तो ध्यान रखना भारत इसकी अध्यक्षता कर रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं।
तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि आईसीएआर ने अभी किस क्षेत्र में अनुसंधान को बेहतर करने के लिए एक वैज्ञानिक एक उत्पाद वन साइंटिस्ट वन प्रोडक्ट कार्यक्रम को शुरू किया? तो आंसर होगा कृषि और पशुपालन। आईसीएआर का क्या मतलब हो गया? Indian Council of Agricultural Research, यानी कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। और इन्होंने ही वन साइंटिस्ट वन प्रोडक्ट नाम से एक कार्यक्रम शुरू किया है और इस पहल का उद्देश्य है कृषि और पशुपालन में अनुसंधान को बढ़ावा देना। आईसीएआर के स्टैटिक देखते हैं, स्थापना होती है 1929 में, नई दिल्ली में मुख्यालय हो गया और डायरेक्टर कौन है इसके? हिमांशु पाठक हैं। वैसे हमारे कृषि मंत्री कौन है? हमारे कृषि मंत्री कौन है? याद रखना शिवराज सिंह चौहान है, याद रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि power within the leadership legacy of Narendra Modi नाम की बुक को अभी लॉन्च किया गया है, इसके लेखक कौन है? तो आंसर होगा डॉक्टर आर बाला सुब्रमण्यम, इसका नाम है बुक का। मतलब लेखक ये है और बुक का नाम ये है, तो यही याद रखना होता है इसमें बुक का नाम क्या है और किसने लिखा है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि अभी July 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी शहरी सुरंग परियोजना की आधारशिला रखी है? तो आंसर होगा महाराष्ट्र में। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुंबई में भारत की सबसे लंबी और सबसे बड़ी शहरी सुरंग परियोजना की नींव रखी है। और ये जो टनल होगी ये ठाणे और बोरीवली को आपस में जोड़ेगी। याद रखना ये एक रेल सुरंग है जिसकी लंबाई की बात करें 11.8 किलोमीटर है। अनुमानित लागत 16,600 करोड़ रुपए है। इसमें दो ऑपरेशनल लेन है और एक इमरजेंसी लेन है। और कब तक पूरी होने की उम्मीद है? 2028 तक बनकर ये पूरी होने की उम्मीद है। और टनल का जो निर्माण है ये संजय गांधी जो नेशनल पार्क है उसके नीचे किया जाएगा। तो इतने पॉइंट्स आप ध्यान में रखें, यही इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं, अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि अमेरिका में भारत के नए राजदूत यानी कि एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा विनय मोहन क्वात्रा इनका नाम है। तो याद रखना विनय मोहन क्वात्रा ये अब अमेरिका में भारत के नए राजदूत बन गए हैं। और यहाँ पे इन्होंने किनका स्थान लिया ये भी मैं आपको बता दूं, तरनजीत सिंह संधू का यहाँ पे इन्होंने स्थान लिया है। अच्छा, एक और याद रखो, अभी रशिया में नए भारतीय राजदूत बनाए गए थे, उनका क्या नाम है? विनय कुमार उनका नाम है। वैसे हमारे विदेश सचिव फॉरेन सेक्रेटरी का नाम भी आपको याद होना चाहिए, विक्रम मिस्री उनका नाम है। और फॉरेन मिनिस्टर तो आप जानते ही हो सुब्रमण्यम जयशंकर हैं। कम से कम ये चार बातें तो आप, ये चार नाम तो आप याद ही रखें। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं फिर।
तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि wings to our hopes volume one, ये अभी बुक लॉन्च की गई है, इनका संबंध किससे है, इस बुक का संबंध किससे है? तो आंसर होगा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से। बुक का नाम बताया मैंने, wings to our hopes volume one. तो मतलब प्रेसिडेंट द्रौपदी जो मुर्मू है, इनके कार्यकाल के पहले वर्ष के पिचहत्तर महत्वपूर्ण भाषणों का कलेक्शन है ये बुक। ये हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में है। इसको भी लॉन्च किया हमारे कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने। आपको याद है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अभी येलो स्टार अवार्ड मिला था। किस देश का है ये अवार्ड? तो वो भी याद रखना, सूरीनाम ने ये अवार्ड इनको दिया था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि मेलबर्न भारतीय फिल्म महोत्सव 2024 में सम्मानित होने वाले पहले भारतीय अभिनेता कौन होंगे? तो आंसर होगा रामचरण। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय चंद्र दिवस, इंटरनेशनल मून डे कह दो आप इसे, इंटरनेशनल मून डे, ये हमने कब मनाया? तो आंसर होगा 20 जुलाई को। और थीम क्या है? छाया को रोशन करना। 20 जुलाई को अभी इंटरनेशनल चेस डे भी मनाया था, ये भी याद रखना। तो ऐसे याद रख लो, 20 जुलाई को चेस डे तो आपको ऑलरेडी याद है। चेस आपने कहाँ पे खेला? मून पे जाकर के, चांद पे जाकर के आप चेस खेल रहे हो, ये आपका सपना है। तो ऐसे कोरिलेट हो जाएगा, याद हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि राष्ट्रीय भूस्खलन पूर्वानुमान केंद्र ये किस स्थान पर स्थापित किया गया है? तो आंसर होगा कोलकाता में। तो भूस्खलन के खतरों को कम करने और जो लोग भूस्खलन से प्रभावित होते हैं तो हम उनको पहले चेतावनी दे पाएं, इसी के लिए अभी भारत सरकार ने कोलकाता में स्थित राष्ट्रीय भूस्खलन पूर्वानुमान केंद्र की स्थापना की है। इसी के साथ भूसंकेत वेब पोर्टल और भूस्खलन मोबाइल एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया है, ताकि हम लोगों को पहले ही चेतावनी दे दें कि भूस्खलन होने वाला है, वहां से हट जाओ, वहां से सेफ जगह पे चले जाओ। और इसका उद्घाटन किया हमारे जो केंद्रीय कोयला और खान मंत्री हैं, कौन? जी किशन रेड्डी ने। अच्छा, अगर बात करें भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण की, तो याद रखना केंद्रीय खान मंत्रालय के अंतर्गत आता है। मुख्यालय आपको मिलेगा कोलकाता में और इसके महानिदेशक डायरेक्टर जनरल अभी बने थे जनार्दन प्रसाद, इनका नाम है। ठीक है, इसको इंग्लिश में बोलेंगे जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन में दसवें अफ्रीकी देश के रूप में भी कौन सा देश शामिल हुआ है? तो आंसर होगा आइवरी कोस्ट। आइवरी कोस्ट, इसका भी नया नाम कोटे डी आइवर है, कोटे डी आइवर, और पहले इसको आइवरी कोस्ट कहते थे, ये याद में रखना। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो आइवरी कोस्ट है, संयुक्त राष्ट्र जल कन्वेंशन में शामिल होने वाला दसवां अफ्रीकी देश बन गया है। दसवां तो अफ्रीकी देश बना है, लेकिन अगर टोटल कौन से नंबर का देश बना है इसमें शामिल होने वाला, तो तिरपनवा ये देश बना है इसमें शामिल होने वाला। अफ्रीकी देशों में बात कर रहे हैं तो फिर ये दसवां अफ्रीकी देश है, ऐसे ध्यान में रखना। तो कोटे डी आइवर या आइवरी कोस्ट की बात करें, मैं आपको मैप में दिखाता हूँ। ये रहा कोटे डी आइवर, कैपिटल यमोसोक्रो होती है, करेंसी है वेस्ट अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक। तो ध्यान रखना ये प्रश्न। अगला प्रश्न देखते हैं।
तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन सा रहा है? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश रहा है। तो अभी जो केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय है, अभी उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन, बेस्ट परफॉर्मेंस करने वाला राज्यों की श्रेणी अभी उन्होंने जारी की है और उसमें मध्य प्रदेश पहले स्थान पर रहा है, दूसरे स्थान पे असम रहा है। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना की हम बात करते हैं, मोदी जी ने इसको शुरू किया था कब? 2020 में जब कोविड आया था, तो उस समय रेहड़ी पटरी वाले लोगों के कारोबार में हम देखा था ठप हो गया था, तो उनको लोन उपलब्ध कराने के लिए ये योजना शुरू की थी। इसमें पचास हजार रुपये तक का लोन दिया जाता है। तो राज्यों में याद रखना मध्य प्रदेश टॉप पर है, लेकिन अगर शहरों में, सिटीज में हम बात करते हैं जिसमें 10 लाख से ज़्यादा आबादी है, तो उसमें फिर दिल्ली टॉप पर है, दूसरे पे बंगलुरु है और तीसरे पे अहमदाबाद है। ठीक है, राज्यों में मध्य प्रदेश और शहरों में दिल्ली है। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के स्टैटिक भी मैंने आपको बता दिए। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि भारत में मोटो जीपी के लिए किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? तो आंसर होगा शिखर धवन को। तो भारतीय क्रिकेटर हैं शिखर धवन, लेकिन अभी इनको भारत में मोटो जीपी के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, इतना आपको याद रखना है। और अगर याद रख सको तो ये भी याद रखना, रखना पड़ेगा, रख सको तो क्या, 2025 में जो मोटो जीपी भारत है उसका आयोजन उत्तर प्रदेश कर रहा है, नोएडा में जो बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट है वहीं पे होगा, ये ध्यान में रख लेना। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं अभी किसने मार्स पर, आ, मार्स यानी कि मंगल पर सल्फर मिलने की अभी घोषणा की है? तो आंसर होगा नासा ने। तो अमेरिकी स्पेस एजेंसी है नासा और इसी ने मार्स पर सल्फर मिलने की घोषणा की है। नासा का मार्स पर एक सिक्योरिटी रोवर है और उसी ने ये सल्फर की खोज की है। ये जो रोवर है ना, सिक्योरिटी नहीं, क्यूरियोसिटी इसका नाम है, है ना, क्यूरियोसिटी नाम का ये रोवर है। मार्स पर ये नासा के द्वारा भेजा गया एक चलती फिरती लेबोरेटरी है। इसे कब लॉन्च किया था नासा ने? 2011 में। और ये पहली बार है जब मार्स पर सल्फर अपने शुद्ध रूप में मिला है। किसने खोजा? नासा ने खोजा। नासा की स्टैटिक देख लेते हैं एक बार। NASA National Aeronautics and Space Administration 1958 में स्थापना होती है वॉशिंगटन डीसी में, इसका मुख्यालय है। यह पे याद रखना भी नाटो समिट भी हुआ है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं फिर। तो अगला प्रश्न पूछ रहा है कि trillion dollar economy Yogi government UP on the move, ये बुक है, इसको किसने लिखा है? सिंपल सा याद रखेंगे, डॉक्टर शीलवंत सिंह ने इस बुक को लिखा है। लेखक ये है, बुक ये है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो ये लीजिए, जुलाई महीने का तीसरा वीक हमने पूरा कर लिया है जो हमारा छूट रहा था। अभी शायद दूसरा वीक भी हमारा छूट रहा है, वो भी जल्दी वीडियो में लेकर के आ जाऊंगा और फिर फाइनली मंथली वीडियो आपका आ जाएगा।
हाँ, थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ जाएगा क्योंकि जो जुलाई वाला मंथ है वो बड़ा बेकार निकला, समय नहीं मिल पाया मुझे। बाकी अभी ये वीकली वीडियोस मैं आपको दे रहा हूँ, ये अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो अगस्त वाले भी हम इसी पैटर्न में आगे कंटिन्यू करेंगे। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ अगर सेशन अच्छे लगते हैं तो इन्हें लाइक ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ में स्टडी ग्रुप में शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि इनको रेस्पॉन्स आए तो मुझे भी काम करने में मज़ा आए, समय देने में मज़ा आए। और अपनी जो crack exam एप्लीकेशन है भैया, बहुत दिक्कत आ रही है, पता नहीं समय ही साथ नहीं दे रहा। दो तीन बार इसकी टेस्टिंग करवा चुका हूँ, फिर से अप्लाई कर चुके हैं, लेकिन हर बार जो प्ले स्टोर है पता नहीं क्या दिक्कत हो रही है, बार बार इसको कैंसिल कर रहा है, रिजेक्ट कर रहा है। आप यकीन नहीं मानोगे, मेरे जेब से तीस हज़ार रुपये, तीस लाख लिख दिया, तीस हज़ार रुपये बिल्कुल पानी में गई हूँ समझो। तो मुझे भी बड़ा दुख है, डेली परेशान होता हूँ, लेकिन मेरे हाथ में कुछ है नहीं, मैं क्या करूँ। चलो आज इसको यहीं ख़त्म करते हैं। लाइक ज़रूर कर देना, शेयर ज़रूर कर देना। Thank you.